पब्लिक टीवी आपकी आवाद सोनिया गांधी और मलिका अरजुन खड़के के रामवंदिन निमंत्रण को ऐस्विकार कर RSS का प्रोग्राम बताने पर VHP लेता राजकमल गुपता भड़क गए उन्होंने सोनिया गांधी को रोम की वर्टिकल सिटी का एजेंट बताया तो वहीं सोनिया गांधी और खड़के कहा कि ये किसका कारेकरम है हम आपको बताते हैं हम पूरे विश्व के हिंदूों को रामवंदिर के दर्शन के लिए आमंत्रित कर रहे हैं दाव दयाल खन्ना का जिक्र करते हुए कौग्रेस को उन्होंने घेरा है कॉंग्रेसी निता दाव दयाल खन्ना ने ही सबसे पहले राममंद्र का मुंता उठाया था और निमंत्रन फत्र में उनका नाम भी लिखा है दाव दयाल खन्ना ने उस्तक में लिखा है जो उन्होंने चिट्ठी लिखी थी इंद्रा गांधी को उन्हों ने उसका कोई जवाब नहीं दिया जबकि दाउदयाल कॉंग्रेस के यूपी के स्वास्ता मंत्री थे पहरी बातों मैं मन्य सुनिया गांधी जी कॉंग्रेस के अध्याक्ष मन्य खलगे जी से निवेदन ये करना चाहता हूँ वह जानकरी कि यह कारेकरम किसका है एक रहकर्म हम तो पूरे विशु के cookies के हिंदुों को आमंत्रित कर न है फूरे विक के लोगों को आमंत्रिते क्या है जबकि आपकी जानकारी में एक मैं बता दूँ मैं तो विशंदू परिशत का कारेकरता होने ना थे आपको बता दूँ ये कारेकरम एक कांग्रेसी नेता नहीं राम मंदिर का मुद्धा सबसे पहले उठाया था वो थे मुराजवादना श्रीमान दाउद्याल खन्ना जी स्वर्गिया उनका उस कार्ड के उपर निमंत्र पत्र नाम भी लिखा है वो कॉंग्रेस रीडर थे इससे साफ साफ जाहिर होता है दाउद्याल खन्ना जी ने वीशे को लिया कि ये कांग्रेस सुड़ू से ही हिंदू फ्रोधी है एक पुस्तक है उसके अंदर आप अज्यन करो साफ साफ लिखाया दाउद्याल खन्ना ने चिट्टी लिखी थी श्रीवती इंद्रा गांधी को उन्होंनों उसका कोई जवाब ना दिया वह समय मंत्री थे स्वास मंत्री ते उत्तर प्रदेश सरकार के वह कोई ऐसे नहीं थे उसका आप यह इससे वह इसी बात से दुखित होके तो कि उनकी विचारधारा एक हिंदू की थी वह कहते थे मैं कॉंग्रेसी हूं राजनी द्रस्टी से लेकिन पैदा हिंदू समाज में हुआ उन्हीं हिंदू होने का मुझे गर्व है मैं यह हिंदू होने का घर्व है और उनका नाम सोचिए उनका शरीपूरा हुए कितने दिनों का है आज इस निमंत्र पत्र पर कॉंग्रेसी निटा श्रीमान दाउद्याल कंण यह केवल वुदेशी सक्कियों के हाथों अपने ब्यान देती हैं और मैं तो कहते हूं कि यह केवल केवल रॉम की बैटिकन सिटी की एजेंट है